बड़े पते की बात बोल रहा हूँ भाई साहब, ज़रा सुन लीजिए। इंसान को केवल दो ही चीज़ें कामयाब बनाती हैं, एक अच्छी किस्मत और दूसरी कड़ी मेहनत। अच्छी किस्मत सबकी होती नहीं और कड़ी मेहनत सबसे होती नहीं। जी हाँ दोस्तों, मैं प्रशांत यादव स्वागत करता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल Bpositive में। और आज इसी कोट के साथ शुरू करते हैं 16 APRIL 2022 का न्यूज़पेपर दैनिक जागरण, और जानते हैं उसमें क्या क्या है जो हमें जानना और समझना चाहिए। सबसे पहली और बड़ी खबर है कि रूस ने भारत को शुरू कर दी है दूसरी मिसाइल रक्षा प्रणाली की आपूर्ति। आपको पता ही है कि भारत रूस से S-400 missile रक्षा प्रणाली ले रहा है। इसके बारे में डिटेल्ड हमने पहले भी आपको बताया है। तो ये एक ऐसी मिसाइल सिस्टम है जो कि हमारे बॉर्डर्स पे लगेगी और अगर कोई हमारा दुश्मन देश जो हम हम पर कोई मिसाइल अटैक करेगा उसको डिटेक्ट करके उसको नेस्त नाबूद कर देगी। ठीक है, तो आपको पता ही है कि यूक्रेन युद्ध के बाद बहुत सारे प्रतिबंध लगाए गए हैं, बट इसके बावजूद भी रसिया भारत से इस तरीके के जो रक्षा प्रणाली की आपूर्ति है या व्यवसाय है वो कर रहा है। चलिए बात कर लेते हैं S-400 रक्षा प्रणाली की खूबियों की। तो इसमें क्या है कि यह एक अत्याधुनिक रक्षा प्रणाली है जो कि हमारे देश के बॉर्डर्स को बचा के रखेगी दुश्मन के मिसाइल से। दूसरी चीज़ है कि इसका जो इसकी दूरी है, मारक क्षमता है वो 600 किलोमीटर है। एग्जाम से पूछा जा सकता है, देखिए यहाँ पर ये लिखा भी हुआ है कॉर्नर में कि क्या क्या खूबियाँ हैं इसकी। तो एग्जाम से पूछा जा सकता है कि S-400 जो रक्षा प्रणाली है उसकी रेंज कितनी है, तो 600 किलोमीटर है। इसके और भी टारगेट होते हैं। एक, जैसे कि आप ये इसमें फिगर में देख रहे होंगे कि एक ही मिसाइल सिस्टम में चार मिसाइल्स होती हैं। चारों मिसाइल्स अलग अलग मारक क्षमता की होती हैं। एक 400 किलोमीटर जाती है, एक 250 किलोमीटर जाती है, तीसरी 120 किलोमीटर जाती है और चौथी 40 किलोमीटर रेंज वाली होती है। मैक्सिमम इसकी रेंज फोर सिक्स हंड्रेड है, आपको याद रखना है। ये एक साथ 36 टारगेट को भेज सकती है। आप समझ लीजिए कि कितनी ज़्यादा कारगर ये साबित होगी। चलिए, तो ये थी पहली खबर, आपको ये ज़रूर जाना चाहिए। आगे बात कर लेते हैं। जैसे आपको पता ही है कि हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, वो इस समय 2+2 वार्ता के लिए अमेरिका गए हुए हैं। तो वहाँ पर उन्होंने बोला है कि हमें अगर कोई छेड़ेगा तो हम छोड़ेंगे नहीं, मतलब वही झुकेगा नहीं। तो वही चीज़ है, उन्होंने सीधा निशाना चाइना को साधा है कि अगर आप हमें परेशान करेंगे तो हम हाथों पे चूड़ियाँ बैठ के पहन के बैठेंगे नहीं। अब वो वाला भारत नहीं रहा जो पहले लिबिर लिबिर करता था, अब जवाब देने वाला भारत है। तो चलिए, इसमें उन्होंने सीधे सीधे बोला है। इन्होंने एक यहाँ पर एक बात बोली है कि भारत जो है वो जीरो सम गेम कूटनीति पर भरोसा नहीं करता। अब यहाँ पे जान लेते हैं कि जो जीरो सम गेम होता है ये किस तरीके की कूटनीति होती है और इसका क्या वर्डिंग का मतलब होता है। तो जीरो सम गेम का मतलब होता है कि जो जीता वही सिकंदर, जो विजयी होता है वही फ़ायदे में रहता है, हारने वाले को कोई फ़ायदा नहीं होता। ये जीरो सम गेम होता है। भारत कहता है कि हम इस मामले, इस तरीके की कूटनीति राजनीति पर भरोसा नहीं करते, हम भरोसा करते हैं दोनों देशों के लाभ पर आधारित कोई ऐसा द्विपक्षीय संबंध हो। तो ये एक खबर थी। बात कर लेते हैं आगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जो फेरी वाले हमारे होते हैं उनके लिए थोड़ी सी एक दुखद घटना है, यह दुखद खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो फेरी वाले हैं अब वो नीति के मुताबिक ही बाजार में काम करने की अनुमति उनको मिलेगी। होता नहीं कि फेरी वाले होते हैं तो अपना सामान वहाँ पर डिपॉजिट कर लेते हैं, रात रात भर वहीं पर रखने की कोशिश करते हैं, तो उनको अब सुप्रीम कोर्ट से थोड़ा सा मतलब इस तरीके की उनका जो अनुमति मांगने का हक था वो छीन लिया गया है और बोला गया है कि अब ऐसा नहीं हो सकता, आप भी बाज़ार के मुताबिक ही काम करेंगे, जब तक बाज़ार खुलेगा तब तक आप वहाँ पे रहेंगे, इसके बाद अपना सामान उठाइए और घर को जाइए। चलिए आगे यहाँ पर नेक्स्ट खबर है कि एक क्या कहते हैं गुजरात का एक भुज में, भुज एक गुजरात का प्रांत है, वहाँ पर के के पटेल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का ऑनलाइन जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के उद्घाटन समारोह पे मोदी जी बोले हैं कि अगले दस वर्षों में देश को बहुत सारे नए डॉक्टर मिलेंगे, जो कि हमारी जो मेडिकल की जो स्थिति है या हम बोल सकते हैं कि हमारे जो स्वास्थ्य का विभाग है उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। केंद्र ने यह भी कहा है कि हम हर ज़िले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज खोलने की नीति पर काम कर रहे हैं और बहुत जल्दी से ऐसा होगा भी कि हम केंद्र के हर ज़िले, किसी भी राज्य के हर ज़िले पर एक हम इस तरीके का मेडिकल कॉलेज खोल सकें। चलिए आने वाले समय में बहुत अच्छा इस तरीके का हो जाएगा। हालांकि काफ़ी सुदृढ़ हुआ है हमारा स्वास्थ्य विभाग का क्षेत्र, अगर देखा जाए आफ्टर कोरोना की बहुत कुछ सीखा है हमने और बहुत कुछ सीख रहे हैं धीरे धीरे। बाकी ये कुछ दिल्ली से खबरें हैं। कोरोना से ना गरमाए अस्पतालों में नहीं बढ़ रहे मरीज, सीएम जो अरविंद केजरीवाल उन्होंने कहा है कि आप अभी घबराइए मत, थोड़ा बहुत हो रहा है बट ऐसा नहीं। बाकी कुछ राजनीतिक खबरें हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर कि भारत ने बोला है कि भारत सरकार की तरफ से बोला जा रहा है कि M R M R I machine जो होती है, एम आर आई मशीन होती है, जो कि हमारे मस्तिष्क के जो विकार होते हैं उनको जांच करने के लिए, उनको उनकी टेस्टिंग करने के लिए यूज की जाती है। आप यहाँ पे देख भी रहे होंगे। तो उसमें बोला गया कि अब ये मशीन बनाने के लिए भारत आत्मनिर्भर होगा, भारत खुद इन मशीनों को बनाएगा, यहाँ पे मैन्युफैक्चर करेगा। और आपको पता ही है कि भारत अब भारत के हर एक इंसान की टेंडेंसी हो गई है कि आत्मनिर्भर हमें होना है, आत्मनिर्भर भारत का सृजन करना है। बाकी अगर बात करें यहाँ पर तो वायुसेना में मार्शल अर्जन सिंह की आज एक सौ तीनवीं जयंती है, उस पर उनको श्रद्धांजलि दी गई है। अर्जन सिंह भारतीय वायुसेना में बहुत दिन तक रहे और जिन्होंने योगदान दिया, ये सैन्य इतिहास के एक प्रतीक माने जाते हैं, क्योंकि 1965 भारत पाकिस्तान युद्ध में इन्होंने सफलतापूर्वक नेतृत्व किया था और बहुत अच्छे से अपना लोहा मनवाया था जो हमारे दुश्मन राज्य थे, राष्ट्र थे। चलिए बात करते हैं यहाँ पर रक्षा विभाग से मिलकर प्रगाढ़ बनाएगा भारत और वियतनाम। तो यहाँ पर इस चीज़ को मैंने सजेस्ट किया कि आप प्लीज़ अगर आपके पास आपके पास मैप होगा ही तो आप मैप में वियतनाम और उससे जुड़े हुए जो भी देश हैं उनको उनकी लोकेशन एक बार देख लीजिए, क्योंकि होता है कभी-कभी जो हमारे ईस्ट एशियन कंट्रीज़ होती हैं उनसे कभी-कभी क्वेश्चन उसकी लोकेशन पे पूछ दिया जाता है, या कभी-कभी पूछ दिया जाएगा कि जो हमारा जावा आइसलैंड वगैरह है वो कहाँ कैसे कैसे फैले हुए हैं, या जो हमारी लाओस है वो कैसी कंट्री है, तो वो एक लैंडलॉक कंट्री है। तो इस तरीके से क्वेश्चन कभी-कभी आ जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं श्रीलंका में रसोई गैस की आपूर्ति में भारत से मदद मांगी है और आपको पता ही कि भारत से अगर कोई मदद माँगता है तो भारत उसको खाली हाथ नहीं भेजता। तो अब गैस आपूर्ति के लिए भारत आगे कुछ ना कुछ सोचेगा और उसको ज़रूर करेगा। बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो आपने पता थी चुनावी मुद्दों में लोगों ने बहुत बहुत बोल देते हैं कि हम ये देंगे हम वो देंगे। तो अब बात आती है देने की, तो पंजाब के जो अभी मुख्यमंत्री हैं मान जी, उन्होंने कहा है कि अब जुलाई से पंजाब में पहली जुलाई से 300 यूनिट जो बिजली होगी वो मुफ्त मिलेगी। तो यही है कि फिर से मुफ्त का जो ढर्रा है वो शुरू हो रहा है। चलिए, किसानों को फ़ायदा होगा, लोगों को फ़ायदा होगा या किसको फ़ायदा होगा या पार्टियों को फ़ायदा होगा तो समय बताएगा, बट जुलाई से 300 यूनिट बिजली मुफ्त मिलना शुरू हो जाएगी पंजाब में जितने भी वहाँ के नागरिक हैं। चलिए बात कर लेते हैं पेज नंबर चार राजनीति की। तो सारी राजनीतिक खबरें हैं, सिर्फ एक खबर मुझे अच्छी लगी, वो मैं ये आपसे शेयर करूँगा कि जम्मू कश्मीर में उभर रहे नए नए राजनीतिक दल और हर सब जगह जहाँ पे बदलाव आता है नए नए राजनीतिक दल, नए नए राजनीति करने वाले लोग आते हैं और कुछ ना कुछ अच्छा करते हैं हमारे समाज के लिए, हमारी जो पॉलिटिकली जो या पॉलिटिकल जो पूरा इन्वायरमेंट है उसके लिए। तो वहाँ पर जो नए राजनीतिक दल आ रहे हैं वो नहीं चाहते कि कोई दूसरा देश हमारे देश पे आके हस्तक्षेप करे या उसके कहानी पे हम चलें। तो इस तरीके की बातें हैं और ये सही भी है। अगर हम सोवरीन हैं, अगर हम इंडिपेंडेंट हैं, तो फिर हम किसी की किसी के बहाव में, किसी की सोच में क्यों आए। लेकिन वही होता है कि कभी कभी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि बंदूक के दम पे लोगों को बहुत कुछ वो करना पड़ता है जो कि न्यायहित और एथिकल नहीं होता। चलिए बात कर लेते हैं अगली कुछ खबरों की। ये सारी राजनीतिक खबरें हैं जो आपके साथ मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, आप बिल्कुल ये सोच के मत करिएगा कि मैं नहीं पढ़ रहा हूँ तो कुछ इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। बाकी राम मंदिर, भगवान श्री राम के बारे में भी कुछ बातें कही गई हैं, रामनवमी के उपलक्ष्य में भी कुछ उपद्रव हुआ था उसके बारे में बात की गई है। तो ये कुछ ऐसी खबरें हैं जो आपके साथ क्या ही शेयर करें। बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो गर्मी से बचाने के लिए पहाड़ पर की छाया में पहुँचे पर्यटक। आज अब देखिए कोरोना काल ख़त्म हो गया, कोरोना का डर ख़त्म हो गया, पूरा देश जैसे पहले था तीन से दो साल पहले वैसे ही हो गया है। तो अभी क्या है कि जितने सैलानी होते हैं, जितने भी क्या कहते हैं घूमने फिरने वाले लोग होते हैं, पर्यटक होते हैं, वो आप आप अपने ज़िंदगी के लुत्फ़ ले रहे हैं। तो उसी की एक वजह ऐसे ये आर्टिकल था तो मैंने आपके साथ बताया। बाकी यहाँ पर एक दुखद घटना, आतंकवादियों ने बारामूला के पट्टन में की सरपंच की हत्या। यही होता है जैसे आपको बताया ना मैंने वहाँ इससे पहले वाली उसमें कि जो नए नए राजनीतिक दल हैं वो नहीं चाहते कि पाकिस्तानी का कोई हस्तक्षेप हो, लेकिन वो यही होता है कि बंदूक के दम पे आतंकवादी आते हैं, वो गुमराह करते हैं उनको, उनकी हत्या करते हैं, तो लोग कहीं ना कहीं थोड़े से परेशान हो जाते हैं या डर जाते हैं। बट आप हमें हम यही अपने हिसाब से या हमारा देश यही बोलना चाहेगा अपने देशवासियों को, जम्मू कश्मीर के सारे निवासियों को कि अपना देश आपके साथ है, सुरक्षा बल आपके साथ हैं, और जब भी ऐसा कुछ होगा तो सारी जो सुरक्षा बल, सुरक्षा एजेंसीज़ हैं वो आपके लिए, आपके साथ खड़ी होंगी। हालांकि छानबीन की जा रही है, अभियान तेज हुआ है, और जिन्होंने ये घिनौना कुकर्म किया है, सरपंच साहब की हत्या की है, उनको ज़रूर उनको उनका हक का जो न्याय होगा वो दिया जाएगा। चलिए इसके बाद है उपवास हमें अपनी इच्छाओं को नियंत्रण करना सिखाता है। होता है ना फास्टिंग से हमें क्या होता है, फास्टिंग से सबसे बड़ी बात है कि, कि हमारा जो बॉडी का मेटाबॉलिज्म सिस्टम है वो सही होता है। तो एक तो ये साइंटिफिक रीज़न हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें कि हमारी जो आध्यात्मिक ज्ञान का होता है या हमारे जो मानसिक चिंतन की बात होती है, उससे क्या होता है कि जब हम उपवास रखते हैं तो वो हमें कंट्रोल करना अपनी बॉडी में सिखाती है, अपने मस्तिष्क में, अपने मन में कंट्रोल करना सिखाती है। तो वही बात बोल रहे हैं कि जो हमारी इच्छाएँ होती हैं उनको भी कंट्रोल करना सिखाता है उपवास। तो कहते हैं ना कि वीक में आप एक दिन उपवास रहा करिए, तो अगर उससे ऐसे रहते हैं तो टेंडेंसी होती है कि वो उस इंसान का मानसिक संतुलन जो होता है वो या उसकी जो इच्छाओं पर उसका नियंत्रण जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। एंड वो होता है ना कि आदमी होता है ना कि हम, हम ऐसे कर रहे हैं या कुछ आदमी कुछ ज़्यादा ही परेशान होता है या एकदम से आ, किसी चीज़ के लिए उत्सित हो जाता है, वो तभी होता है जब वो अपनी इच्छाओं पर काबू नहीं कर पाता और उन उन इच्छाओं होता है ना कि वो इच्छाएँ पूरी करने के लिए बस वो जो चाहे जो या जैसे चाहे उसको करता ही है। तो अगर आप उपवास रहेंगे तो बहुत कुछ सीखेंगे। हालांकि बहुत ये तो बहुत कुछ हम ध्यान भी करेंगे तब भी अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण कर सकते हैं, बट उपवास से होता है क्योंकि जब हमारा पेट और दिमाग दोनों में जंग होती है तब देखते हैं कौन जीतता है। अगर उस समय पर हमारा दिमाग जीत गया पेट को हरा के, तो कहीं ना कहीं हमारी जो इच्छाएँ हैं वो नियंत्रित होती ही होती हैं। चलिए बात करते हैं पेज नंबर बिजनेस की। तो आपको पता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो भारत ने 10 लाख टन गेहूं आयात, भारत से 10 लाख टन गेहूं आयात करेगा मिस्र। और पता ही आपको कि इस बार गेहूं की बहुत अच्छी खेती मतलब हुई हुआ है, कारोबार भी हुआ है। तो गेहूं ऐसे अब हमारा देश, हालांकि गेहूं के मामले में हम काफ़ी अव्वल रहे हैं और हम हमेशा बेचते भी रहते हैं या मतलब यहाँ से अपने यहाँ से निर्यात करते रहते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कुछ अलग बात की। तो कल मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि एलन मस्क जो है उन्होंने ट्विटर खरीदने की बात की थी, मतलब अपना शेयर बढ़ाने की बात की थी। तो जो अभी जो शेयर धारक हैं सऊदी प्रिंस, उन्होंने कहा कि नहीं भाई आप रहने दीजिए, अभी हम हैं। तो देखिए कितना मज़ा होता है ना जब दो बहुत बड़े लोग, एक तो सऊदी प्रिंस हैं, आपको पता ही है कि उनके पास तो तेलों का भंडार है, तो उनके पास तो बहुत पैसा है ही, लेकिन दूसरी तरफ है एलन मस्क जो कि टेक्नोलॉजी की दुनिया के सरताज बादशाह हैं। तो इन दोनों के बीच में जब ये टकराव नहीं है, बट कहीं ना कहीं चीज़ होती है ना कि कौन अव्वल रहेगा, तो एक कहीं ना कहीं बड़े लोगों की चीज़ों में या इतने जो जो सबसे अमीर लोग होते हैं उनके इस बीच का रख रखाव में अच्छा लगता है। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर एक खबर आपके साथ डिस्कस करूँगा कि दिवालिया होकर भी फ़ायदे में रहती हैं रियल एस्टेट कंपनियाँ। थोड़ा सा दो मिनट आपका चाहूँगा वो ऐसे कि दिवालिया होकर कैसे, दिवालिया वो उस कंडीशन में होता है जब कोई रियल एस्टेट कंपनी अपना लोन रिपे नहीं कर पाती है, उस स्टेज को हम बोलते हैं दिवालिया। ठीक है, अब दिवालिया में क्या होता है कि जो लैंड होता है, मॉर्टेज के रूप में जो लैंड रखते हैं इस तरीके की रियल एस्टेट कंपनियाँ, वो वो कंपनी वाले या ईडी जब्त कर लेती है। अब होता क्या है कि जैसे कोई एक बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग को रियल एस्टेट ने लिया है, अपने नाम पे करवा लिया है। अब वो बिल्डिंग बन के आधी तैयार हुई, तो जो फ्लैट्स होते हैं वो होते हैं ना कि बनते टाइम ही लोग फ्लैट्स को बेच देते हैं। अब मान लीजिए कि बनते टाइम उसने पूरे फ्लैट्स बेच दिए, कुछ पैसा लेके, कुछ गवर्नमेंट से पैसा ले लिया, कुछ लोगों से पैसा ले लिया और वो उसने क्या किया, वो काम ठप करवा दिया। जब वो काम ठप करवा दिया बिल्डिंग का, तो जब जो कंपनी जिस जो बैंक है वो जब आएगी, दिवालिया घोषित हो जाएगी, तो बैंक और ईडी उसके जो जो लैंड होगा उसको मॉर्टेज रख लेगी, उसको गिरवी रख लेगी। लेकिन नुकसान किसका हुआ? नुकसान हुआ उस खरीदार का बेचारे के, जिसकी रजिस्ट्री भी नहीं हो पाई थी और उसने पैसे दे दिए थे उस क्या कहते हैं जो कंपनी थी, रियल एस्टेट वाला जो मालिक था। तो इस तरीके के जो जो बीच के खरीदार होते हैं उनका नुकसान हो जाता है। तो तो याद रखना है कि इसी तरीके से जो जब दिवालिया होती हैं रजिस्टर्ड कंपनियां तो कैसे फ़ायदे में आ जाती हैं, आपको आई होप आप समझ में आया होगा। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। तो आप अगर कभी कोई मकान ले रहे हैं तो थोड़ा जल्दबाजी ना करें, जब तक कि पूरी बिल्डिंग बन के तैयार ना हो जाए इसके बाद ही आप लें, क्योंकि होता है ना कि मॉर्टेज के रूप में वो फिर ज़मीन चली जाएगी और आपको फिर कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ेंगे। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर श्रद्धा का सैलाब। तो यहाँ पर देखिए कोरोना महामारी के बाद अब काफ़ी लोग अपने जो पुराने रूप में आ चुके हैं, जो श्रद्धा का भाव है वो सब जगह हो रहा है। तो आपको पता ही है कि जो वार्षिक रथ उत्सव होता है तमिलनाडु में मदुरै में मीनाक्षी अम्मन मंदिर में, तो वो दिखाया गया। देखिए कितना भव्य लोगों ने किया है और ये रथ जा रहा है, काफ़ी सुंदर ये लग रहा है सीन और कितना अच्छा लगता होगा वहाँ पे जब हम इसमें पार्टिसिपेट करते होंगे। चलिए सभी को बहुत बहुत बधाई इस उपलक्ष्य पर। बाकी यहाँ पर एक एथिकल न्यूज़ है जिस जो मैंने आपके साथ शेयर करने की सोची। नाश्ता ना देने पर ससुर ने बहू को गोली मारी। ठीक है, चीज़ छोटी थी बट गोली मारने से किसी एक की जान चली जाए तो ये कितना घातक हो सकता है। और वो गोली पेट में लगी महिला की, अस्पताल में इलाज चल रहा है, देखते हैं क्या होता है। बट एथिकल वेल यही है कि लोग इतने भी संयमी नहीं होते क्या कि अगर कुछ टाइम से अप एंड डाउन हो गया है तो वो इस हद तक पहुंच जाए कि उसकी उसको जान से धोना हाथ धोना पड़े। तो अगर कभी इस तरीके की चीज़ें हो जाएँ तो आपका क्या विचार उसमें हो सकता है, प्लीज़ इस बारे में एक सोचिए कि वो वो ससुर और बहू की बात नहीं है, वो एक इंसान कि दूसरे इंसान के साथ की बात है कि इतनी सी छोटी चीज़ पे भी इतना बड़ा स्टेप लिया जा सकता है क्या, और अगर ये लिया जा सकता है तो क्यों, और अगर नहीं लिया जा सकता है तो इसके पीछे और और क्या तर्क हो सकते हैं। तो इस पर आप एक बार थोड़ा सा विचार कीजिए। बात कर लेते हैं विचार की में तो संकटग्रस्त पड़ोसी देशों का सहारा बना है भारत, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो अफगानिस्तान, अभी ये देखा हो हमने बहुत सारा अनाज और बहुत कुछ भेजा, चाहे म्यांमार हो, हम जब जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ थे उनके बारे में, अब चाहे श्रीलंका हो, भारत हम बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है, उन लोगों के सहारा बनता है। तो यही बताया गया कि भारत किस कितने तरीके से किस किस तरीके से अपने पड़ोसी देशों को, चाहे वो भूटान हो, चाहे वो नेपाल हो, इवन चाहे बांग्लादेश हो, भारत सबका बहुत अच्छे से देख रेख करता है। और जब भी किसी को अड़चन आती है तो भारत निष्पक्ष रूप से किसी भी लाभ के या मोह के बगैर उनकी हेल्प करता है।
इसके बाद एक यहाँ पर है और ये है, आपने देखा होगा कि एक बार एक ऑस्कर अवार्ड समारोह चल रहा था, जब यहाँ पर एक अभिनेता थे विल स्मिथ, उनकी जो मिसेस थी वो उनकी फ़ोटो ये है, आप देख लीजिए। तो उनके जो सर पे बाल हैं वो नहीं है ज़्यादा, तो इस पर उन्होंने वहाँ पे जो उनका जो वहाँ पे एंकरिंग कर रहा था बंदे, उसने थोड़ा बहुत हंसी मजाक उड़ाया बालों को लेके, तो उन्होंने पर थप्पड़ मार दिया। वहाँ से मुद्दा उठा कि सौंदर्यता को लेके इतने लोग क्यों ज़्यादा आकर्षित होते हैं या उस पर बात की जाती है। तो उसी पर यह है कि तोड़ने होंगे सौंदर्य के मिथक। क्यों? कि अगर बाल नहीं है तो क्या वो इंसान सुंदर नहीं है? सुंदरता इंसान के किसी एक मतलब बॉडी के किसी एक पार्ट को अच्छे तरीके से होना या सजना संवरना ही है क्या? या उसके कुछ वैल्यूज़ या उसकी कुछ पर्सनालिटी या उसके गुण सुंदरता होते हैं। जैसे श्री राम भगवान है, शायद किसी ने नहीं देखा होगा, लेकिन वो सुंदर है, पूरी दुनिया मानता है, पूरी दुनिया समझता है। हम भारतीय तो समझते समझते हैं। क्यों समझते हैं? क्योंकि उनके गुणों के आधार पर उनको, जैसे भगवान श्री कृष्ण हैं, बोले जाते हैं कि वो सांवले रंग के थे, तो लेकिन वो क्यों इतने सुंदर माने जाते हैं, क्यों इतने अच्छे माने जाते हैं? अपने गुणों के आधार पे। ऐसे कोई भी इंसान होता है, मोहनदास करमचंद गांधी जी हैं हमारे, वो हमारे राष्ट्रपिता हैं, उनको भी लोग सुंदर ही मानते हैं, बहुत बड़ा इंसान मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि उनके गुणों के आधार पे। तो सुंदरता जो है वो सिर्फ आउटर ब्यूटी पर ही डिपेंडेंट हो, ऐसे मिथक हमें तोड़ने पड़ेंगे। तो इसी बात पर ये आ, क्या कहते हैं आर्टिकल है, आप एक बार देख लीजिएगा। काफ़ी हद तक तो मैंने आपके साथ डिस्कस कर ही लिया है। बात करते हैं कि अभी आप जो उच्च शिक्षण संस्थान, उन्होंने एक संयुक्त परीक्षा कराने का फैसला लिया है कि एक ही परीक्षा करवाया करेंगे, एंट्रेंस एग्जाम की बात हो रही है यहाँ पर, और उसके तहत सारे लोगों को अपने अपने स्ट्रीम के हिसाब से वो क्या कहते हैं मिल जाया करेगा कि आप किस स्ट्रीम में जाएंगे, क्या कोर्स लेंगे, कैसे लेंगे। एग्ज़ाम आपका एक होगा, वो एक एग्ज़ाम बेसिक वाला होगा, बेसिक के साथ साथ आपके जो सिलेबस जिसके लिए आप दे रहे हो वो दो। एनटीए जो कि हमारी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, उसको कारभार सौंप दिया गया है। आने वाले समय में ऐसे इस तरीके से काम होगा। बाकी इसके बाद देखिए, आपको पता ही है कि आजकल हर एक बच्चा कोचिंग की जो संस्कृति बढ़ चुकी है, उसको उसके के पास बार बार जाके काम कर रहा है, बार बार जाके वो, अब चाहे वो एल के जी का बच्चा हो, यू के जी का बच्चा हो, या तो हमारे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, या हमारा जो इन्वायरमेंट है शिक्षा का वैसा बन गया है कि बच्चे को एक मानसिक रूप से लगता है कि नहीं नहीं मुझे वहाँ जाना चाहिए। तो इस पर भी कुछ नियम होने चाहिए, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, उसकी बात की जा रही है। आगे चल के देखते हैं कि क्या होता है। चलिए बात कर लेते हैं अगर यहाँ पे वैचारिकी में, तो वैचारिकी में ऐसा कुछ खास नहीं था। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय में है, कल आपसे मैंने डिस्कस भी किया था कि मस्कवा जो कि रसिया का एक शिप था वो ध्वस्त कर दिया यूक्रेन ने, वो समुद्र में डूब चुका है। इस गुस्से में रूस ने क्या किया है, यूक्रेन का पूरा मिसाइल फैक्ट्री बर्बाद कर दी है। तो ये खबरें आ रही हैं धीरे धीरे करके आती रहती हैं। इसके बाद यहाँ पर एक चीज़ देखिए, अल अक्सा मस्जिद। अल अक्सा मस्जिद कहाँ है? ये फ़िलिस्तीन में है और इजराइल और फ़िलिस्तीनियों के बीच संघर्ष चल रहा है। यहाँ पे काफ़ी फ़िलिस्तीनी मारे भी गए, मतलब घायल भी हुए हैं। तो हम एक डिटेल्ड वीडियो लाएंगे इज़राइल के आसपास जो भी, इज़राइल कहाँ है और हमारा क्या कहते हैं ये फ़िलिस्तीन कहाँ है, जो हमारा कहते हैं ना कि एक वो है क्या कहते हैं ब्लैक सी है, या बोल सकते हैं कि एक जो वैसा सी जहाँ जिसमें ज़रा भी पानी नहीं है। इसके बाद और जो माउंटेन्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ।
इसके बाद दे दनादन में कल आपने देखा ही होगा, बहुत बहुत ही खतरनाक मैच था, काफ़ी अच्छा लगा, ताबड़तोड़ छक्के चौके लग रहे थे। तो कोलकाता नाइट राइडर्स की हार हुई है, सनराइजर्स हैदराबाद ने उन्हें काफ़ी जल्दी हरा दिया, वैसे बहुत अच्छा था। इसके बाद भी कुछ और चीज़ें हैं खेल जगत की। यहाँ पर बात करें शतरंज की, तो यहाँ पर दिखाया गया जोश का, अपने पढ़ाई लिखाई के मौके का भी, जैसे आपको पता है यूजीसी आने वाले आगामी सत्रों में दो डिग्री एक साथ करने का मौका दे रही है, तो उसमें बोला जा रहा है कि अब पढ़ाई के मौके बढ़ेंगे, लोग और अच्छे से पढ़ेंगे। इसके बाद कल आपको पता ही है कि movie K G F chapter two release हुई थी, बहुत अच्छा उसका ओपनिंग हुई, उसके बारे में बताया जा रहा है कि बहुत ज़्यादा कमाई उसने पहले ही दिन की है। इसके बाद अगर हम बात करें आजकल में, तो आज पहली बार आज के ही दिन, मतलब सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में आज के दिन मुंबई ठाणे के बीच में पहली ट्रेन चली थी, चौंतीस किलोमीटर की दूरी पर थी, तो ये आपको याद रखना है। एग्जाम्स में आजकल डेट भी पूछ देते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक ये है, ये मैं पर्सनली आपके साथ शेयर करने के लिए इस टॉपिक को लाया हूँ कि विश्व में बावन प्रतिशत लोगों को होता है सिर दर्द, महिलाएं अधिक पीड़ित हैं। अभी देखिए, एक चीज़ होती है कि मैक्सिमम लोगों का सर दर्द होता है अक्सर, ठीक है, इसी वजह से आदमी इसको लाइटली ले लेता है। दिमाग की जो भी ऐसी बंदिशें होती हैं उसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। कहते हैं कि दिमाग और पेट का बहुत बड़ा आ, कहते हैं इंटरलिंक होता है। अगर आप खा कैसे रहे हैं, खा क्या रहे हैं और खा कैसे रहे हैं, क्या रहे हैं, मतलब कब रहे हैं, ये कब कैसे क्या बहुत डिपेंडेंट करता है आपके पेट से। तो अगर आप अपने पेट को संतुलित रख रहे हैं तो आपका दिमाग, आपका मस्तिष्क भी संतुलित रहेगा। और ये एक आम बीमारी है जो कि सारे लोगों को होती है और ये ना कि भारत देश में होती है, पूरे विश्व में इस तरीके का चीज़ होता है। बाकी ये कुछ और ऐसी खबरें थी, कुछ शोध थे जो कि हमारे एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से इतने ज़रूरी नहीं है। बहुत ही मतलब होते हैं ना कि क्या कहते हैं, वायरस के हो गए या कुछ एमिनो एसिड हो गए जो हमारे डीएनए वगैरह को उसके अंदर की बातें की जा रही हैं। तो ये था आज सोलह अप्रैल दो हज़ार बाईस का न्यूज़पेपर।